Hello everybody, welcome to Protouch. My name is Pradeep Singh Rajpurohit and today we are here to talk about Bharat और सऊदी रिलेशनशिप्स के बारे में। हमारे लिए ये रिलेशनशिप्स कितनी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, हम इस वीडियो में जानने का प्रयास करेंगे। Why Saudi is important for the India. दोस्तों, आज की हमारी ये न्यूज़ को मैंने द indianexpress के न्यूज़पेपर से इनके एक्सप्लेन सेक्टर में कवर किया है। तो चलिए आज के हमारे इस वीडियो को जानने का प्रयास करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता ही होगा कि भारत में g20 समिट होने के बाद में Indian प्रिंस mbs यानी कि मोहम्मद बिन सलमान भारत में रुके थे और ये भारत में उनकी स्टेट विजिट कहलाई थी, जिसमें उन्होंने सम्मान, राजकीय सम्मान प्राप्त किया और यह भारत और इंडिया के बी-, सॉरी, भारत और Saudi Arabia के बीच में एसपीसी यानी कि स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप काउंसिल की पहली मीटिंग थी विद द pmmodi. दोस्तों, हमारे आज के इस वीडियो सेशन में हम इस वीडियो को कई पार्ट में डिवाइडेड करते हैं ताकि हमें Indian और Saudi रिलेशंस को बेहतरीन तरीके से जानने में मदद मिलेगी। पहला हमारा पार्ट होगा ट्रेड और इन्वेस्टमेंट के बारे में, दूसरा Energy को लेकर के, तीसरा सेक्टर defense एंड चौथा ओल्ड relation कैसे रहे थे हमारे Saudi के साथ, एंड फिफ्थ बात करते हैं आज के लिए हमारे पास Saudi की क्या इम्पोर्टेंस है। दोस्तों, न्यूज़ की बात करें करंट इन न्यूज़ में तो भारत Saudi Arabia रणनीतिक साझेदारी की यह पहली परिषद की पहली मीटिंग को कंप्लीट हुआ था। अब बात करते हैं हमारे, अ, एसपीसी क्या है, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप काउंसिल क्या है। इसको देखने के लिए, इसके महत्व को समझने के लिए हमें भारत और Saudi Arabia के पुराने रिलेशंस के बीच में जाना पड़ेगा। तो आइए शुरू करते हैं हमारे इस वीडियो के पहले सेक्टर को, old relationship with Saudi Arabia. दोस्तों, हमारे साउ-, भारत और Saudi Arabia के बीच में रिलेशनशिप 1947 को स्थापित हो गए थे। उसके बाद में यह रिलेशनशिप एक कदम आगे बढ़ा जब किंग अब्दुल्ला ने 2006 में भारत की विजिट की थी। उसके बाद में दिल्ली डिक्लेरेशन पर साइन किए गए, जिसके बाद में 2010 को रियाद डिक्लेरेशन के माध्यम से दोनों पार्टनरशिप स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में कहलाई, यानी कि रणनीतिक साझेदारी अपने रिलेशनशिप को एक कदम ज़्यादा बेहतरीन किया। उसके बाद में हमारे प्राइम मिनिस्टर श्री NarendraModi जी ने 2016 में Saudi Arabia की यात्रा की थी। वहाँ पर उनको Saudi Arabia का सबसे बड़ा सिविलियन अवार्ड प्राप्त हुआ और इस सेक्टर में जाकर के उन्होंने इस यात्रा को एक लंबे स्तर पर ले जाकर के चार सेक्टर में बांट दिया: defence corporation, political corporation, economic corporation and the energy corporation, इन चारों सेक्टर में बांट दिया। उसके बाद में मोहम्मद बिन सलमान यानी कि mbs 2019 में भारत की यात्रा पर आए थे। क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान 2019 में भारत की यात्रा पर आए थे। उसके बाद में इस यात्रा का जो रिजल्ट निकला था वो था छः एग्रीमेंट हुए थे भारत और Saudi Arabia के बीच में। वहीं पर भी Saudi Arabia ने भारत में 100 बिलियन डॉलर 100 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट करने का भी एक वायदा किया था। उसके बाद Saudi Arabia ने भारत द्वारा स्थापित इंटरनेशनल सोलर अलायंस को भी ज्वाइन किया और इंटरनेशनल सोलर अलायंस को एक मजबूत स्थिति प्रदान की। उसके बाद मिस्टर NarendraModi जी ने अगेन 2019 में यात्रा की थी और इस यात्रा में ही इस रिलेशनशिप का जो की फैक्टर है वो निकल कर आया, वो है स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप काउंसिल यानी कि एसपीसी। दोस्तों ये एक प्रकार की ऐसी काउंसिल है जो इंडिया और Saudi Arabia के रिलेशंस को जान जान कर, कर मतलब उन पर विस्तार से बात करती है, उस पर गहन अध्ययन कर कर अपने फैसले डिसीजन देती है। यह अधिकारियों का, ऑफिसरों का एक ऐसा समूह है जो India and Saudi Arabia relations पर बात करता है, वहाँ पे बात करता है। दोस्तों ये पार्टनरशिप की काउंसिल इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है, आइए बात करते हैं। दोस्तों ये हाई लेवल काउंसिल है, यानी कि इस पे जो विचार विमर्श होते हैं जो हमारे हाई लेवल मुद्दों पर होते हैं, Economy, trade, defense को रिलेटेड रखे। और एसपीसी की दो सब दो सब कमेटी भी मौजूद की जा चुकी है। पहली सब कमेटी बात करती है पॉलिटिकल सिक्योरिटी के बारे में, सोशल एंड कल्चर कॉरपोरेशन के बारे में, जबकि दूसरी समिति बात करती है दो बड़े sector economy and the investment के बारे में। इसके बाद में pmmodi की इस यात्रा में 12 पैक्ट्स वर साइन किए गए थे, यानी कि 12 एग्रीमेंट इंडिया और Saudi Arabia के बीच में साइन किए गए थे। अब हम बात करते हैं हमारे वीडियो के दूसरे सेक्टर के बारे में, इंडिया और Saudi Arabia रिलेशंस कैसे हैं अभी के बीच में। इसको हम चार पिलरों में बांट सकते हैं। पहले है इकोनॉमिकल टाइज, दूसरी Energy इंडिया और Saudi Arabia के बीच में कैसे हैं, तीसरा defense एंड चौथा India in Saudi Arabia. बात करते हैं पहले सेक्टर यानी कि Economy के बारे में। Saudi Arabia भारत का चौथा सबसे बड़ा लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है और Saudi Arabia के लिए भारत Saudi Arabia के लिए भारत दूसरा सबसे बड़ा बिजनेस में पार्टनर है। दोस्तों Saudi Arabia और भारत के बीच में 2022 और 23 में व्यापार बावन बिलियन डॉलर किया गया था, जिसमें से लेकर के यह भारत का जो व्यापार है, इसके भारत के टोटल व्यापार में 4.53% तक व्यापार भारत और Saudi Arabia के बीच में होना जाता है और यह व्यापार में लगभग 23% तक वृद्धि दर्ज की गई थी, यानी कि डायरेक्टली हमारे रिलेशंस और बढ़ रहे हैं in the corporation with the economy and the trade के बारे में बात करें। जनवरी 2022 में हमारे यहाँ पर सौ तिरासी जो Indian भारतीय कंपनी है, Tata, Infosys, Wipro, another company, वो वहाँ पर Saudi Arabia में जाकर डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की, किसी कंपनी के साथ मर्ज हुई, कॉरपोरेशन किया एंड कभी-कभी तो उन्होंने 100% तक ही Saudi Arabia में अपने relation, अपने काम को स्थापित किया। दोस्तों, भारतीय कंपनी द्वारा Saudi Arabia में लगभग 2 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट की जा चुकी है। बात करें Tata, Wipro, TCS, TCIS, Shapoorji company जैसे बड़ी-बड़ी कंपनी आज Saudi Arabia में इनकी एक बड़ी प्रेजेंस है, एक मजबूत प्रेजेंस है। वहीं बात करें Saudi Arabia का भारत में कितना इन्वेस्टमेंट हुआ, जैसे कि हमने बात की थी कि india का Saudi Arabia में लगभग 2 बिलियन इन्वेस्टमेंट किया जा चुका है, जबकि Saudi Arabia ने भारत में लगभग तीन पॉइंट पंद्रह बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं। Saudi Arabia की मोस्ट महत्वपूर्ण कंपनियां जैसे अरामको, जो कि Saudi Arabia की नेशनल ऑयल कंपनी है, एंड साबिक, जामिल, ई हॉलीडेज, इन सभी कंपनियों ने लगभग भारत में 3 बिलियन डॉलर की बहुत ज़्यादा फंडिंग कर चुकी है। इनमें सबसे इंपॉर्टेंट आता है Saudi Arabia का खुद का फंड, यानी कि Saudi Arabia का पब्लिक इन्वेस्टमेंट फंड, जो कि Saudi Arabia गवर्नमेंट ऑन करती है लोगों दूसरे देशों में अपने trade इन्वेस्टमेंट में इन्वेस्टमेंट करने के लिए। तो Saudi Arabia कंपनी के पब्लिक प्राइवेट फंड ने भी कई भारतीय कंपनियों के शेयर में, कई भारतीय कंपनियों के सेक्टर में इन्वेस्टमेंट किया है। जैसे बात करें OYO, Paytm, Policy Bazaar, Ola, Grofers, First Cry, Reliance, इन सभी महत्वपूर्ण कंपनियों में Saudi Arabia के पब्लिक, पब्लिक इन्वेस्टमेंट फंड द्वारा निवेश किया जा चुका है। एक एग्जाम्पल लेते हैं, 1.49 बिलियन डॉलर के साथ Saudi Arabia ने 2.32 शेयर रिलायंस के इंडस्ट्री के जियो प्लेटफॉर्म में हासिल किए गए थे। मुकेश अंबानी द्वारा ओन रिलायंस कंपनी के एक सब कंपनी है Jio company, and Jio company में 2.32% तक शेयर Saudi Arabia का है, तो वो भी 1.49 बिलियन डॉलर के साथ। नवंबर 2020 में एक इन्वेस्टमेंट और सामने आई और वो थी 1.3 बिलियन डॉलर, यानी कि लगभग 2.04% शेयर रिलायंस रिटेल वेंचर के साथ में Saudi Arabia के पाए गए। और कंपनी जैसे Saudi Arabia agriculture livestock investment company, Salik company, जिन्होंने 29.91% तक दावत फूड्स में कवर किए गए हैं विद 17.23 मिलियन डॉलर पे करके। बात करें Saudi Arabia के पीआई फंड के बारे में, जिन्होंने एक मात्र एक और इन्वेस्टमेंट किया है, वो है 75 मिलियन डॉलर के साथ में एक health tech care company health Healthify with Healthify Me in company के भी शेयर खरीद चुके हैं। इन सभी इन्वेस्टमेंट के बावजूद भी Saudi Arabia और भारत के relation में एक बड़ा इन्वेस्टमेंट अभी किया जाना जाना है, अभी हो चुका है। That was a 44 billion dollar, जो कि हमारे देश में दुनिया की सबसे बड़ी रिफाइनरी को इस्टेब्लिश करेगी, वेस्ट कोस्ट रिफाइनरी सेक्टर, जो कि लगभग 60 से 70 million metric million metric tons की क्रूड ऑयल को रिफाइन करने की क्षमता के साथ दुनिया की सबसे बड़ी रिफाइनरी को इस्टेब्लिश करेगा। और इसमें भारत की ओ आई सी एच भारत की O I C Hindustan petroleum limited and Bharat petroleum limited और वहाँ पर भी Saudi Arabia की कंपनी आएगी जो कि महाराष्ट्र में इस्टेब्लिश करेगी। अब बात करते हैं हमारे वीडियो के दूसरे सबसे इम्पोर्टेंट सेक्टर के बारे में, that was energy corporation. दोस्तों, जैसा कि आपको पता ही होगा कि सऊदी दुनिया के उन देशों में शामिल है जो कि तेल की प्रचुर मात्रा पाई जाती है और ना सिर्फ प्रचुर मात्रा बल्कि एक्सपोर्ट में भी दुनिया के टॉप देशों में Saudi Arabia जाता है। OPEC and OPEC plus country में उसका बहुत अच्छा खासा वर्चस्व है। बात करें भारत के साथ Saudi Arabia के कैसे relation से Energy कॉरपोरेशन के बारे में। दोस्तों, रशिया के साथ में Energy कॉरपोरेशन बढ़ने के बावजूद भी भारत और रशिया भारत और Saudi Arabia के बीच में Saudi Arabia भारत का थर्ड लार्जेस्ट क्रूड ऑयल का पार्टनर है। उसके बाद में अभी तक इस साल में फाइनेंशियल ईयर 2023 में भारत ने Saudi Arabia से 39.5 मिलियन मैट्रिक टन का क्रूड ऑयल परचेज किया है, जो कि भारत का 16.7 प्रतिशत तक का क्रूड ऑयल का शेयर Saudi Arabia से आता है। Saudi Arabia में ना केवल क्रूड ऑयल बल्कि एलपीजी भी भारत इंपोर्ट करता है और ये लगभग सात पॉइंट एटी फाइव मैट्रिक टन और यानी कि 11.2 प्रतिशत का शेयर Saudi Arabia से एलपीजी कॉरपोरेशन के बारे में प्राप्त होता है। यह था Energy कॉरपोरेशन को लेकर। अब बात करते हैं एक ऐसे सेक्टर के बारे में जो कि सभी सेक्टरों का कोर सेक्टर है और रिलेशनशिप को आगे बढ़ाने के लिए एक इम्पोर्टेंट रोल अदा कर सकता है। दोस्तों, डिफेंस कॉरपोरेशन के बारे में बात करें तो डिफेंस कॉरपोरेशन में अभी हाल ही के साल में एक बड़ा उछाल या फिर बड़ी ग्रोथ देखने को मिली। हमारे आर्मी चीफ जो कि अब रिटायर हो चुके हैं लेकिन अभी भी सर्विस दे रहे हैं, doctor sorry Manoj Mukund Naravane sir ने एक लैंडमार्क विजिट की गई थी Saudi Arabia में दिसंबर 2020 में। और इसी के साथ आर्मी कॉरपोरेशन होने के साथ साथ भारत और Saudi Arabia के बीच में नेवल कॉरपोरेशन भी है और एक नेवल exercise अल मोहम्मद अल हिंदी द्वारा जो कि एक जिसके दो exersice ऑलरेडी संपन्न हो चुके हैं, दो ऑलरेडी exersice संपन्न हो चुके हैं, अल मोहम्मद अल हिंदी द्वारा नेवल कॉरपोरेशन को भी बढ़ाया जा सकता है। और यहाँ तक की भी संभावना है कि भारत और Saudi Arabia के बीच में दोनों मिलकर जॉइंट इन्वेस्टर के द्वारा डिफेंस के जो प्रोडक्शन है उसको स्टार्ट करें, डिफेंस जैसे missiles, guns and another another.
अब बात करते हैं हमारे वीडियो के फोर्थ सेक्टर के बारे में, Indian in Saudi Arabia. दोस्तों, जैसा कि आपको पता ही होगा कि Saudi Arabia में लगभग 2.4 मिलियन यानी कि 24 लाख से ज़्यादा भारतीय निवास करते हैं, किसी न किसी कार्य के द्वारा निवास करते हैं और इतनी बड़ी मात्रा Saudi Arabia में भारतीय की मौजूद होना एक, एक अच्छे रिलेशनशिप को और ज़्यादा मजबूती देता है। और दूसरी, Saudi Arabia में हज होने के कारण भारतीय मुसलमान कई बार हज यात्रा करने के लिए जाते हैं and Saudi Arabia is a tourism sector भी है, तो इसी प्रकार से एक टूरिज्म सेक्टर भी है। तो ये था आज का हमारा वीडियो Saudi Arabia के प्रिंस mbs के साथ और भारतीय कॉरपोरेशन के साथ जो रिलेशनशिप्स है उनको हमने देखने का प्रयास किया गया था। mbs के जो रिलेशनशिप्स है वो अभी mbs एक काफ़ी अच्छे राजनीतिक रूप में आई, सामने आई। उनका रिलेशनशिप विद चाइना, चाइना के बारे में बात करें तो चाइना के साथ भी उन्होंने अपने रिलेशनशिप्स को बढ़ाया है। यूएसए के बारे में बात करें, ईरान के बारे में बात करें जो इनका प्रतिद्वंदी माना जाता है, उनके साथ भी इन्होंने रिलेशनशिप्स को बढ़ाया है। इन इसराइल के साथ भी बात करें तो mbs ने काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस की है। हालांकि mbs कई मुद्दों पर मीडिया के सुर्खियों में रहते हैं, जैसे कि बात करें एक न्यूज़ एंकर की, न्यूज़ एंकर को लेकर के विवाद के बारे में या अनदर विवाद के बारे में बात करें, लेकिन इन सभी पर्सपेक्ट को छोड़ कर के यदि हम भारत और Saudi Arabia रिलेशंस के बारे में बात करें तो ये सऊदी एक, एक अभी गोल्डन एरा में चल रहा है और हमें आशा है कि भारत और Saudi Arabia के रिलेशनशिप और आगे ग्रोथ करेंगे और वेस्ट कोस्ट रिफाइनरी सेक्टर जब ये ओपन होगा तो ना केवल भारतीय, भारत और Saudi Arabia के रिलेशनशिप को आगे बढ़ाएगा, बल्कि जो मिडल ईस्ट है वहाँ पर पीस भी स्टेब्लिश करेगा और भारत और मिडल ईस्ट के बीच में एक रेल मार्ग को भी संचालित करेगा। ये था हमारा आज का वीडियो। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। यदि आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आएगा तो प्लीज़ एक लाइक का बटन जरूर मारिएगा एंड एक शेयर जरूर कर दीजिएगा। Please subscribe Protouch. Thank you so much for your love and support. Write your opinion, write your suggestion in the comment box and what is the next video which you want. Thank you so much.